हे गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। दोस्तों मेरा नाम है टेक्निकल आशीष बांगड़। जैसा कि दोस्तों मैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो डालता रहता हूँ, गवर्नमेंट टैब के ऊपर न्यू अपडेट निकालता रहता हूँ। तो यार आप सबके मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे जब मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आप मेमोरी कार्ड से कैसे अपनी टैब का सॉफ्टवेयर करें। तो यार काफ़ी भाइयों ने मेरे पास कमेंट किए कि सर हमारे पास कंप्यूटर है तो आप हमें कंप्यूटर वाली ट्रिक बताओ कि हम कंप्यूटर से कैसे अपने घर पे सॉफ्टवेयर कर सकते हैं। तो उन भाइयों के लिए यार मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और यार मेरी आपसे हर एक वीडियो में एक ही रिक्वेस्ट रहती है कि प्लीज़ वीडियो को स्किप मत किया करो, क्योंकि मेरी वीडियो पाँच से छः मिनट की होती है। तो यार थोड़ा बहुत टाइम तो आपको निकालना पड़ेगा अगर आपको अपनी टैब को ठीक करना है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि अगर आपने वीडियो को स्किप कर दिया तो आपको इन्फॉर्मेशन समझ में नहीं आ पाएगी और आप लोग बोलोगे कि यार ये ट्रिक काम नहीं करती है। तो अब आपको करना क्या है दोस्तों, जैसा कि मैंने पे आ जाने के बाद, जैसा कि दोस्तों अब आपको क्लियर दिख रहा होगा कि मैंने अपनी होम स्क्रीन को ओपन कर लिया कंप्यूटर की। तो अगर आपके कंप्यूटर में इंटरनेट चलता है, आपके पास वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है आपका कंप्यूटर, तो आपको उसे फाइल को डाउनलोड कर लेना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि यार इसकी फर्मवेयर फाइल है। सिंपल भाषा में कहें तो वो दोस्तों सॉफ्टवेयर फाइल है आपकी टैब की, जिससे आपकी टैब के अंदर सॉफ्टवेयर डलेगा। उसके बाद आपको एक ओडियन टूल की जरूरत होगी, जिससे आप अपनी टैब को सॉफ्टवेयर करोगे, और एक आपको डाटा केबल चाहिए होगी जिसके साथ आप अपनी टैब को कनेक्ट कर पाओगे। तो जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे दोस्तों मैं डाउनलोड पे गया, डाउनलोड पे मैंने यहाँ पे ओडियन टूल डाउनलोड करके रखा है, हाँ, मैं इसे एक्सट्रैक्ट कर लूँगा। उससे पहले मैं आपको फाइल दिखाता हूँ कि मैंने कहाँ पे उस फाइल को रखा है। बिगर आर फाइल्स, ये देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने उस फाइल को रखा है। मैं आपको इसकी प्रॉपर्टीज चेक करा देता हूँ एक बार, आप जूम करके देख सकते हो दोस्तों। मेरे पास ये आ गया टी दो सौ पच्चीस। ये दोस्तों मैंने गवर्नमेंट टैब की यहाँ पे फाइल को रखा है, जो कि लगभग चार जी बी की फाइल है। इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों जो भी मैं आपको ऐप्स के बारे में बता रहा हूँ, जो कि फाइलों के बारे में बता रहा हूँ, आपको सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो को स्किप मत करना अगर आपको अपने टैब का सॉफ्टवेयर करना है तो। दोस्तों अब आपको करना क्या है, आपको विनरार की जरूरत पड़ेगी जिससे आप अपनी फाइल को एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। अगर आपके कंप्यूटर में सेवन जेड ऐप है तो आप उससे भी कर सकते हो, लेकिन मैं दोस्तों विनरार को ही यूज़ करता हूँ। तो मैं आपको जैसा कि यहाँ पे इस फाइल को एक्सट्रैक्ट करके दिखा देता हूँ। जैसा कि यहाँ पे मैंने इसकी एक्सट्रैक्टिंग स्टार्ट कर दिया, अभी एक्सट्रैक्ट हो रही है दोस्तों फाइल।
और दोस्तों अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यार आपका भाई आपके लिए इतनी मेहनत करता है तो प्लीज़ यार एक सब्सक्राइब और एक लाइक तो बनता है। और दोस्तों जिन भाइयों ने अभी मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, क्योंकि इंस्टाग्राम पर आप मेरे साथ बात कर सकते हो। मैं हर एक उस भाई का रिप्लाई करता हूँ जो मेरे पास एसएमएस करता है। अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे वहाँ पे वीडियो बना के भेज सकते हो, पिक भेज सकते हो। अगर आपको किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करो। गवर्नमेंट टैब से रिलेटेड वीडियो मैं डालता रहता हूँ, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो डालता हूँ, रिपेयरिंग के ऊपर वीडियो डालता हूँ, इथिकल हैकिंग के ऊपर भी वीडियो डालता हूँ। अगर दोस्तों आपको कंप्यूटर के अंदर इंटरेस्ट है तो आप मुझे कमेंट करो कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। अगर आपके घर में कोई पुराना कंप्यूटर है, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है, ऑन नहीं होता है, या किसी भी मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप उसका सोल्यूशन चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करो, मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। मैं हर एक वो काम करता हूँ जिससे आपको यार थोड़ी बहुत हेल्प मिले। तो प्लीज़ जितना हो सके वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। आपको इस चैनल पे हर एक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वीडियो लंबी ना हो तो इसलिए मैं इसको थोड़ा स्किप करना चाहता हूँ। दोस्तों इसके बाद आप अपनी टैब के अंदर सब कुछ चला सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एक्सट्रैक्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे कुछ ऐसी स्क्रीन आपको शो होगी, आपको कुछ फाइलें देखने के लिए मिलेंगी। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ, आपको ये चार फाइलें देखने के लिए मिलेंगी, A P, B L, C P, C S C. तो आपको यार इन्हीं चार फाइलों की ज़रूरत होगी। उसके बाद आपको करना क्या है, जहाँ पे आपने अपने ऑडियन टूल को रखा था, जैसा कि मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, मैंने यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे मैं गया, डाउनलोड वाले इस फोल्डर में रखा था मैंने अपने उसको ऑडियन टूल को। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, मैंने यहाँ पे डाउनलोड ऑडियन टूल को डाउनलोड करके रखा है, तो इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद यार मैं इसे सीधा ही ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि अगर मैंने इसे एक्सट्रैक्ट किया तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो यहाँ से मैंने इसे सीधा ओपन किया, मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ वीडियो को। तो यहाँ से दोस्तों आपको थोड़ा क्लियर दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। यहाँ से आपको जूम कर लेना थोड़ा सा। तो दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन ओपन होगी। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको यहाँ पे फाइलें सेलेक्ट करने के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है, अब आपको बी एल वाले इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपके ओपन का ऑप्शन शो होगा। तो अब आपको वहीं पे जाना है जहाँ के जहाँ पे आपने फाइल को एक्सट्रैक्ट किया था, जैसे कि मैंने बिगर आर फाइल्स में किया था। तो यहाँ पे दोस्तों बी एल के सामने मेरे को बी एल फाइल रखनी है, इसे ओपन कर देना। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि ये फाइल ऐड हो चुकी है। अगर आपके कंप्यूटर के अंदर रैम कम है तो यार हो सकता है कि आपका कंप्यूटर हैंग भी हो जाए, तो आपको घबराना नहीं है, थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा। इसमें आ जाएगा नोट रिस्पॉन्डिंग, लेकिन हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मेरे सामने भी आ रहा है, मेरे भी कंप्यूटर की रैम कम है। यहाँ पे मैं एपी को ऐड कर देता हूँ।
जैसा कि दोस्तों अब यहाँ पे मेरे को थोड़ा टाइम लगने वाला है, आप लोग देख सकते हो। और दोस्तों जब ये फाइलें आपकी चारों की चार फाइलें यहाँ पे डाउनलोड हो जाएं तो अब आपको करना क्या है, सिंपली अपनी टैब को कनेक्ट करने के बाद आपको एक बार स्टार्ट का बटन प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लाइन शो होगी जो कि आपके सामने लाइन चलेगी और वो कंप्लीट होने के बाद आपकी टैब ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाएगी। रीस्टार्ट हो जाने के बाद आपकी टैब का सॉफ्टवेयर हो जाएगा, उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम आपको शो नहीं होगी। अगर इसके बाद भी आपको ये वीडियो के अंदर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहाँ पे मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको वहाँ पे सोल्यूशन दे दूंगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भी हंड्रेड एंड वन परसेंट अगर आपके सामने कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इस वीडियो को दोबारा वॉच कर लेना, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपके सामने ऐसा कुछ आता है नोट रिस्पॉन्डिंग तो यार आ, यहाँ पे हो सकता है कि आपके कंप्यूटर को थोड़ा टाइम लग जाए, मेरे कंप्यूटर को भी टाइम लगता है, मेरे कंप्यूटर की भी रैम कम है तो यहाँ पे थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके कंप्यूटर के अंदर पाँच सौ बारह एम बी की रैम भी है तब भी आप सॉफ्टवेयर कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ यार मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video. ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। Thank you.